Hello friends, welcome to my YouTube channel biology study guides. आपका स्वागत है हमारे चैनल में। मैं हूं इमरान। तो आज हम लोग बातें करेंगे kingdom protista का। इसके पहले जो वीडियोस था उसमें हम लोगों ने बातचीत की थी किंगडम मोनेरा के बारे में। आज हम लोग बातें करेंगे kingdom protista के बारे में। तो आइए जानते हैं kingdom protista के बारे में बहुत ही ईजी और आसान भाषा में और बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट। ये हमारे रिवीजन के लिए बहुत ही बेहतरीन है। अगर आप इसे रिवीजन करते हैं तो आपका एनसीईआरटी का एक लाइन भी नहीं छूटेगा और बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपका ये रिवीजन हो पाएगा, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि neet के एग्ज़ाम बिल्कुल अगस्त में दे दिया है टाइम कि अगस्त में neet के एग्ज़ाम होगा। सो हो सकता है कुछ भी हो सकता है, अभी कहना मुश्किल है, लेकिन डेट तो वही बताया जा रहा है अभी तक। तो चलिए हम लोग kingdom protista के बारे में जानते हैं बहुत ही आसान भाषा में। तो kingdom protista, तो ये बात तो हम सब जानते हैं कि kingdom protista जो है सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स होते हैं। ऑल सिंगल सेल्ड को हम लोग यूकैरियोट्स कहते हैं और यूकैरियोट्स प्रोटिस्टा जो हमारा होता है वो यूकैरियोट होता है। सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स कहलाता है प्रोटिस्टा। इसकी बाउंड्री जो है सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स कहलाता है प्रोटिस्टा। इसकी बाउंड्री जो है वेल डिफाइंड नहीं है, इसकी कोई भी डिफाइन, इसका जो कहा जाए कि बाउंड्री कोई डिफाइंड हो वो नहीं है, क्योंकि ये प्लांट में भी आता है, एनिमल्स में को भी कनेक्ट करता है और साथ में फंगस को भी कनेक्ट करता है, इसीलिए इसकी बाउंड्री क्या है, वेल डिफाइंड नहीं है। इसका जो रिप्रोडक्शन है वो सेक्सुअली और एसेक्सुअली दोनों करता है। kingdom protista का जो रिप्रोडक्शन है वो सेक्सुअली एंड एसेक्सुअली दोनों करता है। ये प्राइमरली एक्वेटिक होते हैं, प्राइमरली एक्वेटिक होते हैं। इनका जो लिंक है, क्योंकि कभी कहा गया है कि बाउंड्री वेल डिफाइंड नहीं है, तो इसका जो लिंक है वो प्लांट के साथ भी कनेक्ट करता है और एनिमल्स के साथ भी, साथ में फंजाई के साथ भी करता है। तो ये है हमारे प्रोटिस्टा के कुछ फीचर्स। अब हम बात करते हैं kingdom protista को फाइव टाइप्स में डिवाइड किए गए हैं। kingdom protista को फाइव टाइप्स में डिवाइड किए गए हैं। तो आइए एक एक करके सबके बारे में जानेंगे। सबसे पहले जानेंगे कि kingdom protista में फाइव टाइप्स होते हैं कौन-कौन से। तो सबसे पहले है हमारा जो है chrysophytes हैं, सेकेंड नंबर हमारा आता है dinoflagellates, थर्ड आता है euglenoids, फोर्थ आता है slime moulds एंड फिफ्थ आता है protozoans. तो हम एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे chrysophytes की। Chrysophytes की अगर हम बात करें तो chrysophytes जो है हमारा वो क्या है, इसमें डायटम्स और गोल्डन एल्गी को, chrysophytes को ही डायटम्स या गोल्डन एल्गी भी कहते हैं और साथ में डेस्मिट्स भी। तो अगर कहीं आपको नेम दिया हो डायटम्स के बारे में बात, इसका सीधा मतलब है कि ये बात कर रहे हैं chrysophytes की, या गोल्डन एल्गी का है, डेस्मिट्स का है, इसका मतलब होता है कि chrysophytes के बारे में बात कर रहा है, उसके अबाउट में पूछ रहा है। ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं, छोटे-छोटे होते हैं, जो कि वाटर करंट के साथ में फ्लोट करते हैं। क्या करते हैं ये, माइक्रोस्कोपिक छोटे होते हैं और फ्लोटिंग करते हैं वाटर करंट के साथ में।
Most of them are photosynthetic, ज़्यादातर क्या होते हैं ये फोटोसिंथेटिक होते हैं। इनके जो सेल वाल है वो सिलिका का बना होता है। Chrysophytes का सेल वाल कैसा होता है? सिलिका का, इसीलिए यह इंडिस्ट्रक्टिबल होता है, यानी कि टूटने वाला नहीं, बहुत ही हार्ड होता है। बॉडी इनका बिल्कुल जो बॉडी है इनका look look like soap box, इनका बॉडी जो है सोप बॉक्स की तरह दिखाई देता है, जैसे साबुन रखते हैं ना सोप, उस तरह बॉक्स की तरह दिखाई देता है। ये डायटमेसियस अर्थ फॉर्म करते हैं। इसका क्या मतलब है? ये जहाँ भी करोड़ों वर्षों तक, लाखों वर्षों तक जहाँ ये रहते हैं, वहाँ पर क्या होता है कि इनकी ये लोग एक जगह पर जमा हो जाते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर डायटमेसियस अर्थ की फॉर्मेशन होती है। इसे चीफ प्रोड्यूसर्स ऑफ ओशन भी कहते हैं, इसे चीफ प्रोड्यूसर्स ऑफ ओशन भी कहते हैं। और जो chrysophytes का जो यूज्ड है वो यूज बेसिकली हम लोग करते हैं पॉलिशिंग में, वाटर प्रूफिंग में, फिल्ट्रेशन ऑफ ऑयल्स में एंड सिरप्स में। इन सब चीज़ों में chrysophytes की यूज़ करते हैं। तो आपको ये बहुत ही आसान भाषा में समझ में आ गया होगा, यहाँ तक उम्मीद करते हैं। सिंपल सी बात है, एक बार और हम इसे रिपीट करना चाहेंगे कि इंक्लूड्स जो है chrysophytes जो है हमारा वो डायटम्स और गोल्डन एल्गी को कहते हैं। ये ये microscopic and float passively in water currents होते हैं, मोस्टली फोटोसिंथेटिक होते हैं। सेल वॉल इनका सिलिका का होता है जो कि बहुत ही हार्ड इंडिस्ट्रक्टिबल होता है। बॉडी जो है सोप बॉक्स की तरह दिखाई देते हैं। ये डायटमेसियस अर्थ के फॉर्मेशन करते हैं। चीफ प्रोड्यूसर्स ऑफ ओशंस होते हैं। यूज्ड और इसके यूज जो है पॉलिशिंग में, वाटर प्रूफिंग में, फिल्ट्रेशन ऑफ ऑयल्स में एंड सिरप में किया जाता है। तो अभी हम लोग बात किए chrysophytes की। अब हम बात करेंगे अब हम बात करेंगे dinoflagellates के बारे में। चलिए तो दूसरी dinoflagellates की हम बात करते हैं। आइए dinoflagellates, तो ये dinoflagellates जो है हमारा kingdom protista का सेकंड है, सेकंड टाइप है dinoflagellates. ये मोस्टली मरीन होते हैं, ज़्यादातर समुद्र में पाए जाते हैं, मरीन होते हैं और ये फोटोसिंथेटिक होते हैं। और ये अलग अलग कलर्स में पाए जाते हैं, अपीयर्स इन वेरियस कलर्स। और ये कलर जो है डिपेंड करता है कि इनका जो वॉल्स हैं वो किस कलर का है। There walls जो मेन पिगमेंट है इनके वॉल का किस कलर का है उस पर ये डिपेंड करता है कि main pigment present on their walls, तो इस कारण वो अलग अलग कलर्स में पाए जाते हैं। ये बाईफ्लैजिलेटेड होते हैं, इनमें दो फ्लैजिला पाया जाता है। सेल वॉल जो है इनका स्टिफ सेलुलोज के बना होता है। dinoflagellates का सेल वॉल स्टिफ सेलुलोज का बना होता है, आउटर सरफेस में रहता है। यही जो अलग अलग कलर से इनके साथ में मिले हुए और यही जो है रेड टाइड्स के रिस्पॉन्सिबल होते हैं dinoflagellates.
और ये वाटर में टॉक्सिन्स रिलीज करते हैं, टॉक्सिन्स रिलीज करते हैं जिसके वजह से बाकी जो अदर मरीन एनिमल्स हैं जैसे कि फिशेज, वो सब क्या होती है, मर जाते हैं, किल कर देते हैं। इसके एग्जाम्पल आता है गोनुलक्स, बहुत फेमस एग्जाम्पल है, बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो ये रहा हमारा dinoflagellates. एक बार और इसको देखते हैं। ये मोस्टली मरीन होते हैं एंड फोटोसिंथेटिक होते हैं। इनके जो अलग अलग कलर्स में पाए जाते हैं क्योंकि ये मेन पिगमेंट्स इनके जो वॉल पर होता है उस पर डिपेंड करता है। ये बाईफ्लैजिलेटेड होते हैं। इनके सेल वॉल जो है स्टिफ सेलुलोज के बना होता है। ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं रेड टाइड्स के लिए और ये टॉक्सिन्स रिलीज करते हैं जिससे बाकी अदर मरीन एनिमल्स को किल कर देते हैं जैसे कि फिशेज। और इसके एग्जाम्पल्स है गोन्यूलेक्स। ओके, तो दोस्तों अगर अभी तक हमारे आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हम आपको कोशिश करें कि जल्द से जल्द आपको सारे रिवीजन करा पाएँ और आपका अच्छा neet में स्कोर कर पाएँ आप। हमारी कोशिश है कि हम N C E R T to the point चलें और आपका रिवीजन करें, क्योंकि आप तो जानते हैं अलावा जो लोग भी एग्ज़ाम दे चुके हैं या जो लोग पहली बार एग्ज़ाम देने वाले हैं उन्हें बिल्कुल पता होना चाहिए कि जो neet के पेपर्स में 95% जो है N C R T, 90% या 95% कहें कि एन सी ई आर टी को फॉलो की जाती है। इसीलिए हम to the point N C E R T की बात करेंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं प्रोटिस्टा के तीसरे टाइप्स की, यानी कि यूग्लिनॉइड्स के बारे में बात करते हैं। यूग्लिनॉइड्स, यूग्लिनॉइड्स जो है हमारे फाउंड इन फ्रेश वाटर, कहाँ पाए जाते हैं ये? फ्रेश, फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, साथ में स्टैग्नेंट वाटर में, दो जगह पे। इनकी जो फो-, ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, जब सनलाइट प्रेजेंस रहता है तो ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, सनलाइट के प्रेजेंस में फोटोसिंथेटिक। और एब्सेंस ऑफ सनलाइट में क्या होते हैं, ये प्रेडेटर बन जाते हैं। जब सनलाइट प्रेजेंट है तो ये फोटोसिंथेटिक, जब सनलाइट एब्सेंट है तो क्या होते हैं, ये प्रेडेटर बन जाते हैं। ये भी बाईफ्लैजिलेटेड होते हैं, डायनोफ्लैजिलेट की तरह बाईफ्लैजिलेटेड होते हैं। इसमें एक, एक शॉर्ट होता है, एक छोटा और एक बड़ा जो है फ्लैजिला पाया जाता है। इसमें दो फ्लैजिला, जिसमें से एक बड़ा और एक छोटा फ्लैजिला होता है। इसमें सेल वॉल एब्सेंट होते हैं। ध्यान रखिए इस बात का कि यूग्लिनॉइड में सेल वॉल एब्सेंट होता है, लेकिन इसमें एक प्रोटीनेशियस पेलिकल पाए जाते हैं। क्या होते हैं? प्रोटीनेशियस पेलिकल। सेल वॉल तो एब्सेंट रहता है यूग्लिना में, लेकिन इसमें एक प्रोटीनेशियस पेलिकल पाए जाते हैं और इसके एग्जाम्पल में आते हैं यूग्लिना। एक बार और देखते हैं इसे। Found in fresh water and stagnant water Euglena. Photosynthetic sunlight के प्रेजेंस में ये फोटोसिंथेटिक होती हैं यूग्लिनॉइड्स, और एब्सेंस ऑफ सनलाइट में ये प्रेडेटर्स बन जाते हैं। ये बाईफ्लैजिलेटेड होते हैं, जिनमें वन फ्लैजिला शॉर्ट होता है, दूसरा लॉन्ग होता है फ्लैजिला। सेल वॉल इसमें एब्सेंट होता है। ध्यान रखिए इस बात का कि ये बहुत ही सेल वॉल एब्सेंट होता है।
बट इसमें एक प्रोटीन क्या प्रोटीनशियस पेलिकल पाया जाता है जिसकी मदद से अपने बॉडी को लोग फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान करते हैं, फ्लेक्सिबल हो जाते हैं। तो इनकी एग्जांपल है यूग्लिना। अब हम बात करेंगे slime moulds की। आइए देखते हैं slime moulds के बारे में बात करते हैं। Slime moulds, slime moulds जो है हमारा चौथा नंबर है kingdom protista का टाइप। तो ये जो है सैप्रोफाइटिक, सैप्रोफाइटिक होते हैं। सैप्रोफाइटिक का मतलब होता है कि जो डेड बॉडीज पे खाए, डेड बॉडी, डेड बॉडी को खाए, यानी कि सड़े गले को खा करके अपना जीवन यापन करे। Body moves along decaying twigs, यानी कि जो पत्ते पे, प्लांट्स पे जो डिके जो प-, पत्ते गिरते हैं उन सबको खा करके अपना जीवन यापन करे, ऑर्गेनिक मटेरियल्स को। ये कह रहा है कि under favourable condition form plasmodium, जब इनको फेवरेबल कंडीशन मिलता है तो ये प्लाज्मोडियम का निर्माण करते हैं, इनके प्लाज्मोडियम बनाते हैं। एंड अनफ-, अंडर अनफेवरेबल कंडीशन ये फ्रूटिंग बॉडीज़ बनाते हैं। फ्रूटिंग बॉडीज़ ये होता है कि वो अपने आप को एक कवर अप में बंद कर लेते हैं और वो सा-, कई महीनों तक, सालों तक अपने आप को बचा सेव कर सकते हैं। इसीलिए उन्होंने अनफेवरेबल कंडीशन जब नहीं होता है, फेवरेबल कंडीशन नहीं होता है तो फ्रूटिंग बॉडीज़ में रहते हैं। जैसे फेवरेबल कंडीशन आया तो फिर से अपने आप को प्लाज्मोडियम में फॉर्म कर लिए। ओके, इनका जो स्पोर है, इनके स्पोर में ट्रू वॉल्स पाए जाते हैं। इनके स्पोर में यानी कि इनके जो स्पोर बनाते हैं उसमें ट्रू वॉल्स होते हैं। रेसिस्टेंट टू एडवर्स कंडीशन, जो कि एडवर्स कंडीशंस में भी अपने आप को बचा सकते हैं। And dispersed by air current, जब हवाएँ चलती हैं तो फ्रूट स्पोर्स जो है नीचे अर्थ पे गिरते हैं, वो गिर जाते हैं स्पोर्स में एयर करंट के चलते। एक बार जल्दी से फिर समझते हैं इसे। Slime moulds saprophytic protist होते हैं। इनकी बॉडी जो है डिकेइंग ट्विग्स यानी कि सड़े गले पत्तों, एनिमल डेड बॉडी जो खा करके अपना जीवन यापन करते हैं। अंडर फेवरेबल कंडीशन में ये प्लाज्मोडियम का फॉर्मेशन करते हैं और अनफेवरेबल कंडीशन में ये फ्रूटिंग बॉडीज बनाते हैं। स्पोर्ट्स जो है, स्पोर्ट्स में ट्रू वॉल्स पाए जाते हैं जो कि रेसिस्टेंट होते हैं किसी भी एडवर्स कंडीशन में अपने आप को सेव करने के लिए। And disperse by air current के थ्रू ये से डिस्पर्सन किया जाता है। अब हम बात करते हैं चौ-, पांचवें नंबर यानी कि protozoans के बारे में। आइए हम बात करते हैं protozoans के बारे में और समझते हैं protozoans. Protozoans जो है हमारे heterotrophs and believe to be relative of animals. ये तो हेट्रोट्रॉप्स होते हैं, हेट्रोट्रॉप्स होते हैं और ये सब माना जाता है कि ये एनिमल्स के रिलेटिव्स हैं, कि एनिमल्स के रिलेटिव्स हैं, ऐसे माना जाता है। ये जो है protozoans हमारे फोर टाइप्स के होते हैं, इसके बारे में जानना है, पेपर्स में आते रहते हैं, neet में कभी कभार पूछ देता है, ध्यान रखिए इसके बारे में, थोड़ा सा है याद रखिए। फर्स्ट आता है एमीबॉयड।
एमीबॉयड में क्या होता है कि ध्यान रखिए खास करके ये स्यूडोपोडिया कि एमीबॉयड है स्यूडोपोडिया, इसमें स्यूडोपोडिया होता है। एमीबॉयड में क्या होता है, स्यूडोपोडिया, जो कि कैप प्रे को कैप्चर करता है। स्यूडोपोडिया के थ्रू अपने प्रे को कैप्चर करता है वो। देखो जो सेल्स सिलिका का सेल पाया जाता है इसके ऊपर, इसके सरफेस पर क्या पाया जाता है, सिलिका का सेल पाया जाता है, ताकि ये हार्ड रहे, अपने आप को जल्दी डिस्ट्रक्ट ना कर पाए, ऐसे कोई मार ना सके। ये आ, कुछ सब, कुछ पैरासाइटिक होते हैं जिसमें एग्जांपल है इंटमीबा एंड अमीबा, दो एग्जांपल है इसके, इंटमीबा एंड अमीबा। फिर बात करते हैं हम, याद रखिए कि अमीबॉयड में स्यूडोपोडिया होता है जो कि फूड प्रे कैप्चरिंग में काम आता है। इसके सरफेस पर सिलिका का सेल होता है और ये पैरासाइटिक एग्जाम्पल में हमारा इंटमीबा और अमीबा है। फिर बात करते हैं सेकंड नंबर हमारा क्या है, फ्लैजिलेटेड है, फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स। तो फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स में क्या आता है, इसमें फ्लैजिला पाया जाता है। क्या है, नाम से ही साफ है कि फ्लैजिलेटेड मतलब फ्लैजिला, कि फ्लैजिलेटेड नेम से याद रखिए कि फ्लैजिलेटेड यानी कि इसमें फ्लैजिला होगा। और जो इनके पैरासाइटिक फॉर्म्स हैं उसमें बहुत सारे डिजीज़ को फॉर्मेशन करते हैं, बहुत सारे डिजीज़ कॉज करते हैं। उनमें से है स्लीपिंग सिकनेस। तो ये इसका जो एग्जांपल है ये है ट्रिपनोसोमा गैम्बियंस, ट्रिपनोसोमा जिसका ये है, हम लेकर चलते हैं ट्रिपनोसोमा। तो फ्लैजिलेटेड यानी कि समझ गए कि इसमें फ्लैजिला होगा, इसका जो पैरासाइटिक फॉर्म होगा वो डिजीज फॉर्म करेंगे, जैसे कि स्लीपिंग सिकनेस। तो एग्जाम में पूछेगा स्लीपिंग सिकनेस किसमें आता है, तो फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स में आते हैं। इसकी एग्जाम्पल है ट्रिपनोसोमा। फिर बात करते हैं सिलिएटेड की। सिलिएटेड नाम से जाहिर है कि सिलिएटेड मीन्स कि हैप्सिलिया, इसमें सिलिया होगा, इसमें गलेट होते हैं, गलेट। और इसकी एग्जाम्पल जो है हमारा क्या है, पैरामीशियम है। तो याद रखिए सिलिएटेड के एग्जाम्पल क्या है, पैरामीशियम है, इसमें सिलिया होता है, गलेट होते हैं। और लास्ट हमारा जो है वो हमारा होता है स्पोरोजोन्स। क्या है, स्पोरोजोन्स है। स्पोरोजोन्स यानी कि sporozoans protozoans have infectious spore like stage. इसमें क्या होता है कि इन्फेक्शस स्पोर लाइक स्टेज पाए जाते हैं इनके लाइफ साइकिल में, जैसे कि प्लाज्मोडियम जो कि मलेरियल पैरासाइट होते हैं। प्लाज्मोडियम क्या है, जो मलेरिया कॉज करता है वो हमारा प्लाज्मोडियम है। तो याद रखिए इसी से कि एमीबॉयड जो है हमारा, याद रखें कि जो हमारा एमीबॉयड है वो क्या है, इसमें स्यूडोपोडिया होते हैं फूड्स कैप्चर करने के लिए, सिलिका सेल्स पाए जाते हैं इनके सरफेस पे। और ये पैरासाइटिक में इसकी एग्जांपल इंटमीबा एंड अमीबा होता है। स्यूडोपोडिया अगर हाँ बात करें फिर फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स की, इसमें फ्लैजिला होता है, नाम से जाहिर है। फिर parasitic form cause main disease जैसे स्लीपिंग सिकनेस बीमारी पैदा करते हैं, इनका एग्जाम्पल है ट्रिपनोसोमा। सिलिएटेड की बात करें तो इसमें सिलिया होते हैं, गलेट पाए जाते हैं और इनकी एग्जाम्पल है पैरामीशियम। और फिर बात करें कि हम स्पोरोजोन्स प्रोटोजोन्स की, तो ये है इसमें इन्फेक्शस स्पोर, इन्फेक्शस स्पोर पाए जाते हैं इनके लाइफ साइकिल में। और ये एग्जाम्पल होता है प्लाज्मोडियम जो कि आता है मलेरियल पैरासाइट पाए जाते हैं।
Okay friends, thank you. देखिए, uh, जो भी है, um, आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ध्यान रखें कि हम बिल्कुल कोशिश करेंगे कि हर कुछ लेकर चलें इंस्टाल देखिए। तो फिर हम अगले वीडियो में बात करेंगे फंजाई के बारे में। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you so much.